तो भाई आज का जो वीडियो होने वाला है वो पूरा होने वाला है स्टोरी टाइम, और आज ऐसी स्टोरी सुनाने वाला हूँ, आप अपने दोस्तों से भरोसा करना उठ जाएगा आपका। तो आज की जो स्टोरी है उसका मेन कैरेक्टर वो है कौशिंदर सिंह। तो ये भाई बात है हमारे 2014 की। 2014 में हम थे 11th क्लास में। तो उस टाइम हमारी टीम जाती थी क्रिकेट खेलने, दूसरे स्कूलों में बाहर जाती थी। तो पहले तो हमारी टीमें दूर दूर जाती थी, मतलब दिल्ली के बिल्कुल एंड में जाएगी, वहाँ खेलने जाती थी। बट इस साल क्या हुआ था कि भाई इस साल हमारी टीम आसपास ही गई थी, नोएडा। नोएडा गई थी एनटीपीसी दादरी। तो भाई ऐसा होता है टीम में आपको पूरे 16 खिलाड़ी ले जाने पड़ते हैं। तो भाई हमारी क्रिकेट की टीम थी, सारे एक ही क्लास के लड़के, मतलब ये मान लो 11 खिलाड़ी तो एक ही, और उन 11 खिलाड़ी में सारे लड़के साइंस के। देख रहे हो आप, क्रोनोलॉजी समझ रहे हो, सारे लड़के साइंस के। उसके बाद भाई हमारी टीम गई मेरठ से, और पूरी एक ही क्लास की टीम, तो तुम्हें पता फन कितना होगा, अलग ही मज़ा। तो भाई हम गए, हम पहुँचे भाई। तो हमारे साथ क्रिकेट में जाते थे भाई 15 खिलाड़ी। अब 15 खिलाड़ी का मैं राज बताता हूँ आपको, स्कूल में जो ये केवी में ले जाते हैं ना 15 खिलाड़ी, इनका राज बताता हूँ। तो भाई 11 खिलाड़ी तो मैच खेलते हैं, जो ये 4 बंदे होते हैं उसमें से एक बैठ जाता है कमेंट्रेटर के पास नाम बताने की भाई इसका नाम ये, अब ये बल्लेबाज। जो बाकी के 3 होते हैं वो क्या करते हैं, उनका काम हमारे स्कूल में कैप्टन होता है ना जो टीम का, वो स्पेशली उन्हें हैंडल देता है कि भाई तुम्हें क्या करना है, जिस स्कूल में हम गए हैं उसके आसपास जितनी दुकानें हैं, जितनी बाहर की चीज़ें हैं, तुम्हें भाई ढूंढ के लानी। तो ऐसे ही हमारे एनटीपीसी में 2-3 लड़के थे एक्स्ट्रा में थे जो, वो गए भाई, वो पता नहीं कॉम्प्लेक्स वॉम्प्लेक्स ढूंढ के आ गए, बिल्कुल अच्छी अच्छी जगह देखे, पार्क वार्क ढूंढ के लाए हमारे लिए कि भाई अब मैच वैच ख़त्म होंगे, शाम को निकलेंगे पार्क वार्क में, और कोई टेंशन नहीं, पूरी टीम तैयार भाई। तो भाई पहले दिन हमने मैच खेले, 2 मैच थे हमारे, आराम से मैच जीते, मैच वैच पूरे हुए, फिर गए हम शाम को। तो भाई देखो ऐसा होता है लड़कों में एक चीज़ सही है, लड़कों में ऐसे नहीं जाते 2 एक साथ जा रहे हैं, 2 अलग जा, 11 के 11, 11 क्या पूरे 15 के 15 खिलाड़ी गए होंगे एक साथ। तो भाई वहाँ पे एक जो स्कूल था उसके वहाँ पे दीवार टूटी हुई थी, छोटा सा गैप बना रखा था, उसके आगे पार्क था। तो भाई हम लोग गए, पार्क से निकल के गए, 15 लड़के बात बात कर रहे कि अब अगला मैच ऐसे खेलना है, अब अगला मैच ऐसे खेलना है। चलते रहे चलते रहे, थोड़ी देर बात करी, उसके बाद आया भाई एक कॉम्प्लेक्स। तो भाई कॉम्प्लेक्स आया तो भाई हमने सारी दुकानें छानी, कहाँ पे क्या क्या मिलता है। भाई लड़के तो मतलब बिल्कुल शॉपिंग के मूड से गए हैं बाहर, यूँ समझ लो। भाई छानी दुकानें वाकानें, सब ने कहा कि भाई प्यास लग रही है, तो हमने सोचा पानी वानी मिल जाएगा कि, पर भाई केवी बॉयज़ हैं ये, केवी बॉयज़ की प्यास पानी से नहीं मुझती, इनको चाहिए कोल्ड ड्रिंक। तो भाई 15 लड़कों ने कहा हमें पीनी है कोल्ड ड्रिंक, भाई कोल्ड ड्रिंक का मन हो रहा है। और 2 लड़के थे, मैं और बिष्ट जी, उनके अलावा किसी के पास पैसे नहीं, और सारे के सारे भाई कोल्ड ड्रिंक पीनी है, सबके सब कोल्ड ड्रिंक पीनी है। तो ऐसा हुआ हमने कहा चलो भाई पी लो, हम दे देंगे पैसे। बस हमने ये कहा था हम दे देंगे, हमारी इच्छा नहीं थी पैसे देने की। तो भाई हम गए, हमने एक दुकान मिली हमें कोल्ड ड्रिंक की। तो भाई जिनके पैसे हैं, हम मेरे और बिष्ट जी के पैसे हैं, वो तो बंदे पीछे खड़े हैं, बाकी भाई ऑर्डर दे रहे भैया एक पेप्सी, भैया लिमका लिमका। तो पीछे से कह रहा भैया माजा देना मेरे को, मेरे को माजा बहुत पसंद है। तो सबने भाई ऐसे ऐसे अपनी अपनी कोल्ड ड्रिंक मंगा ली और जो पैसे देने वाले भाई वो खड़े थे पीछे। तो भाई हमने क्या करा, हम पीछे खड़े थे, हमें कोल्ड ड्रिंक मिल नहीं रही थी भाई, सब अपनी अपनी वेराइटी बता रहे हमें ये चाहिए, हम खिसक गए पीछे से। तो दो बंदे पीछे खिसक गए और हम चले गए, ग्राउंड था वहाँ पे, उसकी दीवार के पीछे छुप गए मैं और बिष्ट जी और एक लड़का और था, उसका मुझे नाम याद नहीं, पर इतना मुझे पता था बिष्ट जी और मैं वहाँ पे ज़रूर थे। तो भाई हम छुपे रहे, सबके सब मज़े में कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं भाई, मतलब इतने आराम से कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं, मतलब कोई टेंशन ही नहीं, मतलब ऐसा लग रहा था सबकी जेब में पैसे हैं। तो भाई सबने अपनी अपनी थोड़ी थोड़ी बातचीत कर रहे होंगे, वो हम दूर से देख रहे थे बस, हम देखते हैं क्या करते, कौन देगा पैसे, मतलब हम देखना चाहते थे किसकी जेब में है पैसे हमारे अलावा वहाँ तो, क्योंकि हमने बोल दिया था कि भाई हम पे पैसे हैं। तो भाई धीरे धीरे हम देखते रहे, पीछे से आराम से बैठ के देखे, मैं और सूरज भाई आराम से देख रहे थे भाई कब कब पीते हैं भाई, इन्होंने बात बात करी आराम से, कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक पी। और ये लड़के केवी के कोल्ड ड्रिंक के साथ चखना तो इन्हें चाहिए ही चाहिए भाई, नमकीन वमकीन भी मांग रखी है और पैसे किसी के जेब में नहीं है। तो भाई नमकीन वमकीन करी, फिर हम बहुत देर तक छुपे रहे मैं और सूरज भाई। फिर हमने कहा एक टाइम पे यार जाना तो सबने साथ ही है, चल देते हैं। मैं और सूरज भाई गए, फिर हमने अपने हिस्से की कोल्ड ड्रिंक पी। तो भाई कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक पी के पंद्रह के पंद्रह लड़के सर्कल बना के खड़े दुकान के बाहर, भाई मुझे ये चाहिए वो चाहिए, मतलब बहुत चीज़ें ले ली हमने उस दुकान। उसके बाद आई पैसों की बारी कि पैसे कौन देगा। आधे लड़कों की कोल्ड ड्रिंक बची थी, आधे लोगों ने अपनी कोल्ड ड्रिंक रख दी थी पी के। तो भाई पैसों की बात आई, हमने भी मना कर दिया, देखो सब मना करते हैं तो हमने भी मना कर दिया कि क्यों देने भाई पैसे, जब कोई और नहीं निकाल रहा पैसे तो हम क्यों दें। उसके बाद भाई सारे बंदे मतलब कंफ्यूजन में आ गए, अब करें तो करें क्या। सबकी कोल्ड ड्रिंक बची थी भाई, तो हमने कह दिया हम पे पैसे नहीं है, तो सब डर से गए, मतलब कि भाई अब पैसे नहीं है, दूर हम इतने आ गए हैं कि हम पैसे लेके आए। एक बंदे को तो प्लान ऐसे बनने लगे कि एक बंदा जाएगा इधर से पैसे लेके आएगा, फिर सारे कंट्रीब्यूट करके बाद में उस लड़के को पैसे दे देंगे जिसके पैसे गए हैं। तो भाई सबने ऐसे ऐसे प्लान बनाया। तो भाई सारे सर्कल में खड़े थे, कौशिंदर की आधी कोल्ड ड्रिंक की बोतल हाथ में थोड़ी सी बची थी, कौशिंदर ने पिया, बात बात कर रहे थे हम। तो भाई सब ऐसे कह रहे, कुछ लड़के मतलब होते खुराफाती जो लड़के होते उनका प्लान सुनो, भाग जाते हैं सारे एक साथ भाग जाओ, अंकल पकड़ ही नहीं पाएंगे, सारे एक साथ भाग जाओ, अंकल हाथ में ही नहीं लगा पाएंगे किसी को, हम तो पहुंच जाएंगे स्कूल, फिर कोई पूछेगा नहीं। तो भाई ऐसे डिस्कशन चल रहा था, सब अपने अपने आइडिया, तुम्हें पता है केवी के लड़कों के आइडिया ऐसे नहीं होते कि यार फोन करके किसी को पैसे बोला, आइडिया ऐसे होंगे अरे बोतल रोको भागो ऐसे करो वो करो, तो सब अपने अपने आइडिया दे रहे टिप्स। तो भाई कौशेंद्र भैया हमारे, मतलब ये मेन कैरेक्टर है इस पूरी स्टोरी का, मेन कैरेक्टर यही है, यही लड़का। तो भाई कौशेंद्र आए, भाई टीचर नहीं आता जैसे बच्चों को समझाने की आपको ये प्लान करना है, आपके पास प्लान ए ये है।
आया भाई पंद्रह बंदे ऐसे झुंड में खड़े, बिल्कुल गोल, किसी के पास पैसे नहीं, आप समझ लो सारे खाली जेब। कौशिंदर आया तो कह रहा, एक लड़के ने आइडिया दिया कि भाई ऐसा करते हैं यहाँ से सारे भाग जाते हैं, मतलब एक तरह से चोरी मान लो। तो भाई कौशिंदर भाई आए टीचरों की तरह, पागल हो क्या, ऐसे गलत काम नहीं करते। मतलब पंद्रह लड़कों को समझा रहा है ये गलत काम है कि ऐसे चोरी नहीं करते भाई, किसी के पैसे मारना अच्छी बात नहीं। कौशिंदर की वो है ये जुबानी, सबको ऐसे समझाया वमझाया कि नहीं भाई चोरी वोरी नहीं कर रहे। और सारे लड़के देखो भाई कौशिंदर मतलब ब्रेन वॉश कर दिया, सारे लड़के मान गए यार सही कह रहा भाई कौशिंदर, सही कह रहा है, ऐसे भागना भागना नहीं है। कौशिंदर ने अपने मुंह से जैसी उसकी पेप्सी खत्म हुई, भाई लड़के ने रखी पेप्सी और सबको बता रहा था भागना नहीं है, और इतनी तेज भागा मिल्खा सिंह की तरह, भाई लड़के देखते रह गए और पीछे भाई बोतल रखी सट्टाक और गायब। ओ भाई लड़के देखते रह गए और रुक ही नहीं रहा, लड़के आवाज लगा रहे भाई रुक ही नहीं रहा, भागता चलेगा भागता चलेगा भागता चलेगा। ओ भाई फिर देखो भाई देखो जब ऐसे फंस गए थे, फिर सूरज भाई और मुझे निकालने पड़े पैसे, हमने दिए कोल्ड ड्रिंक के पैसे, सारे गए। तो पूरे रास्ते में भाई लास्ट तक भाई लड़कों ने उसे इतनी गाली दी, इतनी गाली, साला इतना हरामी, सबको मना कर रहा भागना नहीं है, चोरी नहीं करनी भाई, कुछ नहीं करना, और इतनी जल्दी कल्टी हुआ और भाई पीछे नहीं देख रहा, लड़के आवाज मार रहे। और फिर लड़के बाद में कह रहे साला ये तो हमें कह रहा था भागना नहीं है, ये तो साला बहुत कमीना निकला। तो भाई कौशिंदर नाम जैसे दोस्त सालों पे कभी भरोसा मत करना भाई, कभी भी गोली दे सकते हैं। और उस दिन हम भाई सब मतलब देखते रह गए इतना इतनी चालाकी से सफाई से कि भाई कोई नहीं कोई नहीं भागेगा, ओए भाई चोरी करना गलत। कोल्ड ड्रिंक की बोतल रखी और ऐसे गायब हुआ भाई, सारे लड़के यूं देख रहे हैं और कौशिंदर अकेला भागे जा रहा, रुक ही नहीं रहा भाई। सीधा गए, फिर जब स्कूल में मिले तब हमने कहा हम पे तो पैसे थे, कह रहा हट साले भगा दिया इतना ये वो। भाई बहुत ही मतलब वो मोमेंट ऐसा है ना, तो ये तो ऐसे अपने दोस्तों पे कभी भरोसा मत करो, कभी भी गोली दे सकते हैं। सूरज भाई को तो ये बात याद आ गई होगी और कौशेंद्र को तो आनी है, बाकी जितने हमारे क्रिकेट में थे मयंक वयंक उन सबको ये बात याद है, विदित था, तीन चार शुभम शाह रावत, मतलब जितने भी लड़के थे रजत वगैरह, नाम मुझे सबके एक आधा भूल जाऊंगा फिर बुरा मान जाएंगे, इसलिए भाई। और भाई नीचे कौशेंद्र ओपी लिख दो, कौशेंद्र रनिंग ओपी।